इमिटर टर्मिलों को ओपिन करते हैं तो बेस टर्मिल जेनरली हाई हो जाता है 17 नमबर कोस्टन देखते हैं यूज़ू T, turn on, यूज़ू T turn on the resistance between emitter terminal, narrow base terminal, इसका right answer हो जाएगा is decreases. अथारा नमर हम लोग Options कहते है। तु टर्न ऑन यूजटी फोरवर्ड वाइस, दा इमीटर डायोड शूल भी, मोर दैन पिक पॉइंट, उनी इस नमबर कोशन वो रहा है, ये यूजटी इस सम्टाम अल्सो कॉल्ड, इसका राय टंसर हो जागा, डाबल बेस डायोड, अब हम लोग बीस नमबर कोशन देखते भी इनक्रीज करेगा, ये काईस नमबर कोशन देखते हैं, इन इंट्रेंस्टिंग अस्टेंट ऑफ रिजन, यानि निट्टा अफ है यूनी जैक्सिन टंसिटा इस गिवन वाई, तो इसका राय टंसर हो जागा आरबी वन, बटा आरबी बान पलस आरबी वी टू, बाइस देखते हैं भेंदा टम्प्रेचर इंक्रीज तो इंट्रेंश्टिक अस्टेंडर रेशियो तो इंट्रेंश्टिक अस्टेंडर रेशियो इसेंश्याली रिमेंस दा सेम होता है यह चेंज नहीं होता है आगे हम लोग देखते हैं वो रहा between the peak point and the value point of UGT emitter characteristics behave तो negative resistance region की तरह behave करेगा 24 नमर कोशन देखते हैं एक डाइका is a turn on y तो breakdown voltage को दोरा डाइका को हम turn on कर सकते हैं 25 नमर हम लोग कोशन देखते हैं 25 नमर कोशन वो रहा है the device that exhibits negative resistance region तो negative resistance region किसमें present होता है तो उनिजक्षन ट्रंजिस्टर में 26 नमर कोशन देखते हैं the UGT may be used as a UGT का application क्या है तो यह स्वातूत generator के लिए हम इसका UGT को उप्योग करते हैं 27 नमर कोशन हम वो रहा है यह डाइका is a simply डाइका क्या है तो simply a try का without gate terminal डाइका ट्राइका की तरह है मगर इसमें gate terminal नहीं रहता है 28 नमर कोशन हम लोग देखते हैं after peak point the UGT operate in the region peak point to UGT कौनसा region में operate होता है तो negative resistance region में operate होता है उनकी संबर कोशन देखते हैं which of the flowing is not characteristics of UGT तो इसका right answer हो जाएगा bi-directional conduction इस तीस नमर कोशन देखते हैं यह मेरा last question है the trika है जे like bi-directional of silicon controlled recti wires okay thank you thank you